डियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वाचिंग सी एनर आई डियर फ्रेंट्स आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूं इस चैनल की सुरुवात एक चुल में केमेस्ट्री डाउट सॉल्विंग से सुरू हुई थी इस्टुडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था authentic answer नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ minimum time में maximum study करनी थी तो एक ए concept लेके authentic knowledge देनी है और minimum time में maximum study करानी है इस concept के साथ इस channel के शुरुआत हुई थी बाद में student की demand आने लगी कि sir ये video वो video तो फिर different domain के और different subject के कई सारे video को इसमें upload किया गया जो की class 5th से start है आप इसको playlist में जाकर देख सकते हैं तमाम video हिंदी medium के हों चाहिए वो English medium के हों और किसी भी label के हों लगबख सारे label के video आपको इस channel पर मिल जाएंगे अभी तक लगबख 1800 प्लस यानि 1800 प्लस वीडियो जो है जो की different domain के है आप एक बाप playlist सर्च करेंगे I hope कि आपके काम के video यहाँ पर मिल जाएंगे आपका प्यार लगातार मुझे मिल ला है और यह आगे भी मिलते रहना चाहिए क्योंकि यह motivation के लिए बहुत जादा जूरी है बट अभी के data के साब से आज के data के साब से अगर मैं देखू तो लगबख 75% viewers जो है वो इस channel के non subscriber है जिन्होंने subscribe नहीं किया है के बट 25% viewers ने ही subscribe किया हुआ इस channel को तो भाई subscribe करना बहुत जूरी है और अगर आपका कोई भी comments है कोई suggestion है तो वो मेरे लिए बहुत ज्यादा जूरी है तो प्लीज इसको करते रहिए subscribe करते रहिए like करते रहिए share करते रहिए comments करते रहिए आप भी motivated रहिए और मुझे भी motivated करते रहिए वाज यही आसा के साथ वीडियो सुरू करते है I have this question को solve करते है question आप से करते है the number of sodium atoms in two moles of sodium ferocyanide is option A 12 into 10 power 23 B 26 into 10 power 23 C 34 into 10 power 23 और D 48 into 10 power 23 तो सबसे पहले तो हमें sodium ferocyanide का formula पता होना चाहिए तो sodium का तो नहीं पता है लेकिन हमें potassium का पता रहता है generally क्योंकि हमको यह बहुत ज्यादा इससे हम family है रहते हैं तो potassium ferocyanide का formula पहले हम लिख लेते हैं तो potassium ferocyanide का formula आपको यादा रहा है कि K4 Fe Cn6 होता है ठीक है ना तो अब यहाँ से हम इसको sodium ferocyanide का भी लिख लेंगे तो sodium ferocyanide ठीक है ना तो sodium ferocyanide का formula होता है Na4 और यह जाएगा Fe Cn6 सब्सक्राइब अगर हम इसको break करेंगे तो break करने पर यह 4 Na प्लस आइन में break होगा और प्लस Fe Cn6 4 माइनस में break हो जाएगा बास सब्सक्राइब अगर हम इसको break करेंगे dissociate करेंगे तो यह क्या करेगा यह simple cation और complex anion का formation करता है अच्छा अब जरा बात करोई कि कितने मोल तुमने लिए तो तुमने लिए कितने वन मोल लिए कितने sodium मिले वह तो 4 मोल मिल गया है ठीक है ना तो अगर तुमाई पास में 2 मोल अगर यह होता तो कितने sodium मिल जाते तो 8 मोल sodium मिल जाते है तो 8 mol sodium मिल जाते या निए 8 mol sodium मिल जाते या यह तो number of sodium atoms की बात कर रहा है तो भाई 8 mol sodium atom अगर आपको मिलते तो number कितने मिलते तो 8 into na sodium atoms मिलते है यानि क्या होता 8 into 6 into 10 to power 23 बाई 6.022 को मैंने आपे 6 लिख लिया है तो यह value हो जाएगी कितना 48 into 10 to power 23 तो इस आप से आपको समझ में आ रहा है कि option D जो होगा वो इसका correct answer हो जाएगा